नमस्कार भैया बहनी, अपना पंच देख रहे हैं विराट के बघेली बुलेटिन पूजा के साथ। खबर रीवा से है, जहां प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन मध्य प्रदेश के प्रदेश सचिव दीपेंद्र सिंह और जिला रीवा के अध्यक्ष आर के शर्मा के नेतृत्व में ही स्कूल के समस्या कलई के सोमवार का मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर का ज्ञापन सौंपा गया। जोने माही कोरोना गाइडलाइन के मुताबिक स्कूल खोले, आर टी ई के तहत राशि के भुगतान और मान्यता नवीनीकरण आदि संबंधित मुद्दा का लेके ज्ञापन सौंपित।
अधिकारियों से भी आप लोग सवाल कर।
ज्ञापन सौंपने आए हैं सर, क्या मामला है?
हमारी मध्य प्रदेश सरकार के समक्ष मुख्यतः पांच मांगे हैं, जिनमें पहला है कि पहली से बारहवीं तक की स्कूल कोरोना गाइडलाइन को पालन करते हुए खोले जाएं। आर टी की राशि दो हज़ार ग्यारह बारह से इक्कीस बाईस तक की तत्काल भुगतान की जाए। कक्षा एक से आठ तक की मान्यता का नवीनीकरण बिना निरीक्षण परीक्षण के किया जाए। हाई स्कूल हाथ करने की कुछ मान्यताएं जे डी द्वारा निरस्त की गई हैं, उनको अविलंब बहाल किया जाए।
प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन मध्य प्रदेश का सबसे ताकतवर संगठन है और मध्य प्रदेश में संचालित होने वाली सभी प्राइवेट स्कूलों के अस्तित्व की लड़ाई को लड़ने वाला संगठन है और किसी भी स्कूल के साथ ये गलत नहीं होने देगा। सरकार चाहे ये हो चाहे जो सरकार हो, हमारी जो भी मांगे हैं इस सरकार को माननी ही पड़ेगी, नहीं तो हम लोग ईंट से ईंट बजा देंगे। और अगर हम बना सकते हैं तो हम बिगाड़ भी सकते हैं। हम सब लोग शिक्षक हैं और अगर शिक्षक को इन्होंने परेशान किया तो शिक्षक रोड में आएगा तो ये सरकार भी रोड में आ जाएगी। मैं दीपेंद्र सिंह, प्रदेश सचिव, private school association, Madhya Pradesh.
Bulletin की अगली खबर SEMARIYA के बर्रो से हवे, जहां के रहने वाले शैलेंद्र प्रजापति बताइन कि बीस जनवरी का ही बर्रो के अहिरवाला मैदान में क्रिकेट खेले के लाने गए रहे, जहां स्थानीय रूपेंद्र गौतम और उनकर साथी जाति सूचक शब्दन के प्रयोग करके उनके साथ मारपीट करिन, भद्दी गाली दिहिन। जोने की रिपोर्ट युवक बताइन के SEMARIYA माऊ दर्ज कराए रहे, पर उके बावजूद कोनो मेर के कार्रवाई नहीं कीन गए।
कुमार प्रजापति, मैं बरौं का हूँ, SEMARIYA तहसील से।
कहाँ के रहने वाले हो? क्या घटना आपके साथ हुई?
मेरे साथ आरोपी रूपेंद्र गौतम ने मारपीट की दिनांक बीस एक दो हज़ार बाईस को, और जब इसकी सूचना मैं थाने में किया तो थाने में इसकी एक साधारण प्रतिवेदन लिखवा के मुझे घर भेज दिया गया और अगले दिन आने के लिए बोला गया कि आएंगे और जांच करेंगे, लेकिन अगले दिन कोई नहीं आया।
हम्म।
तब मैं एस पी Office में अपना शिकायत दर्ज कराई, तो एस पी Office में जैसे ही शिकायत दर्ज होती है तो मुझे थाने बुलाया गया। तो उस दिन थोड़ा मतलब जांच करने गए और मतलब जल्दी से जांच कर किए और चले आए वहाँ से। दो चार लोगों से मतलब बयान वान लिए, बाकी जबकि घटना में कई सारे लोग उपस्थित थे। बाद में दूसरे दिन मुझे फिर से बुलाया गया और वहाँ बुलाए और बुला के थाने में जो आरोपी के परिजन थे, परिजन के साथ में मेरे साथ समझौता का दबाव बनाने के लिए प्रयास किया गया पुलिस वालों के द्वारा।
पुलिस अधीक्षक महोदय से मैं मिलने आया। मैं बी एस पी जिला अध्यक्ष है रीवा एडवोकेट अमित कर्नल। ये शैलेंद्र प्रजापति जी हैं, इनके साथ बीस तारीख को मारपीट हुई है, अभी बीस जनवरी को। और ये अपने जातिगत मारपीट इनके साथ जो की गई और वो आरोपी गांव के बगल का है, तो इन्होंने एफ I R करने के लिए थाना में गए। उन्होंने आवेदन लेकर और भगा दिया, बोले कि ठीक है आएंगे जांच करने। दो दिन बीत गए, नहीं आए। तो इन्होंने फिर एस पी Office में आवेदन दिया। जब ये आवेदन दिया तो मानो एस पी साहब ने, मेरे सामने की बात है, एस पी साहब ने यहाँ से थाना प्रभारी SEMARIYA जो अभिषेक खरे उनको बोला कि आप इसको जाँच करके अगर मामला सत्य पाया जाता है तो बिल्कुल एफ I R दर्ज कर दो। तो ये बात हुई। इन्होंने दूसरे दिन जो है तो इनको थाना बुलाया गया, ये गए। अब वहाँ गए और जांच जो भी हुई ठीक है, लेकिन इनको थाने में बुलाकर आरोपी के सामने जो इनके साथ गवाह देने वाले थे कि हाँ फला फला आरोपियों ने मारा, उनके सामने जो है तो इनको थाना के अंदर पुलिस वालों पुलिस वालों ने मारा आरोपी के दबाव में। आरोपी कितनी दहशत वहाँ, और वहाँ इनके साथ समझौता करने का दबाव बनाया जा रहा था। इन्होंने कहा हमें समझौता नहीं करना है, तो पुलिस वाले इनको जो है ले जाकर मारे। उसी का आवेदन जो है तो पुलिस वालों के खिलाफ भी कार्रवाई हो, क्योंकि ये सरासर गलत है। एक प्रार्थी एक तो अपनी पीड़ा थाने में लेकर जा रहा है, दूसरी बात दबाव बनाया जा रहा है समझौता का, यानी आरोपी का इतना बड़ा वहाँ दबदबा है कि पुलिस वाले स्वयं उसके जो है तो समझौता में लगे हुए हैं।
भैया बहनी, बुलेटिन की अगली खबर रीवा के बिलौहन टोला से रही, जहां युवती के विवाह लाल गांव के गोदरी के रहने वाले ब्रजेश कोरी के साथ एक साल पहले तय भा रहा। पर कोरोना संक्रमण के चलते शादी में लेट भा और यही समय युवती का ही अपने होए वाले पति के बुरी आदतन के पता लग गा, जोने के बाद युवती विवाह खातिर नहीं कह दी। दोनों के मोबाइल नंबर अदला बदली भे रहे, जोने के बाद अब युवक युवती का ही भद्दा मैसेज भेजब शुरू कर दी। युवती यह बताइन के जब उनके युवती साथ यह बताइन कि जब युवक के नंबर का वो अपने फोन से ब्लॉक कर दिए तो युवक अलग अलग नंबरन के उपयोग करके उनका भद्दा संदेश भेजत है, साथ ही उनका बदनाम करे के कोशिश करला है।
फल उल्टा लो यहाँ के पंचायत कर रहे हैं हमसे का रे।
काहे कर रहे थे, का बोल रहे थे? पैदा बच्चे थे हमसे कहा बोल रहे यार?
अरे या बहिना आए के ने कार पंचायत कर रहे हैं हमसे कार।
आज तो इतना भूल गए महाराज का बिटिया घरे में बहनी के साथ तो चमार सोबर ते तब भूल गए। पहले तो ये बता भाई,
अरे के बार तो बहनी रेत का नहीं करे पंचायत अब हमसे ना करे, बता देते हम डराइत नहीं यार, फिर बुला लीजिए क्या बुलावे कोई तो कहता है।
ये टाइम पर हम तो बात कर रहे, हम दो ही मिला।
अरे मां का दिन जा बताई फिर तो हम बता दे पंचायत कब से सुन रहे हैं, क्या आगे गाड़ी दे रहे हैं।
क्या शिकायत लेके आई हैं आप यहाँ?
शिकायत ये लेके आए हैं कि वो जहाँ हमारी शादी लगी थी तो वहाँ वो जिसके साथ मेरी शादी लगी थी तो वो हमारे साथ बहुत बर्ताव करता था, फ़ोन लगा के गाली देता था और ज़्यादा पीता खाता था, इसलिए मैं शादी नहीं कर दी। फिर मैं यहाँ आए तो महिला थाना में मैंने रिपोर्ट किया तो वो वो कुछ नहीं सुनाई दिए।
नहीं नहीं सुनाई दी,
अभी आपने कुछ फोटोज दिखाई हैं, जो वो बातचीत दिखाई है, ये कौन सा?
जी हाँ, मैं बना के फ़ोटो और पूरे फेसबुक में ना आया है तो पूरी दुनिया में मेरी फ़ोटो गई है। मैंने मना भी किया, फ़ोन लगा के दोबारा भी मना किया, तब भी वो नहीं मान रहा है।
अब मोबाइल के ये मोबाइल के
कौन है ये आज लड़का?
ये है ये लालगांव गोदरी ब्रिजेश कुमार कोरी नाम है इसका।
दे
इससे आपकी शादी होनी थी क्या?
ये लाल।
जी हाँ, मेरी शादी लगी थी।
हाँ।
इसमें कुछ अश्लील फोटो भी हैं, वो आपने उनको दी थी कि आप लेवल कैसे हो गई उनकी?
जी, तो हमारी शादी जब लगी तो होली भरने आए थे, वही मेरी फ़ोटो खींच ले गए थे, वही बनाए गए फ़ोटो।
तो वह गंदी बना बना भेजते हैं।
नहीं तो कुछ फोटोज ऐसी हैं जिसमें अश्लील फोटो दिख रही हैं, तो ये कैसे आप उनके पास पहुंची?
नहीं।
वो हमारे यहाँ आए थे, आए थे तो वही हम हो गए साथ में फ़ोटो खिंचाई, खींच लिए, ज़बरदस्ती खींचे थे फ़ोटो।
ज़बरदस्ती।
यानी
एडिट की
ये सब कर,
अर्धनग्न कपड़ों में
हुई फोटो है कि आपने दी है वो फोटो?
ये बनाई गई है फ़ोटो।
ये आपने कैसे दी?
ये सब करके वो क्या चाहते हैं आपसे?
वो ये चाहते हैं कि इसकी कहीं शादी ना हो,
तो शादी भी नहीं कर रहे हैं और शादी भी
वो कहीं शादी
शादी होगा तो हम हमारे साथ, लेकिन हम हम ये सोच रहे हैं कभी शादी इससे नहीं करेंगे।
ना हो, ऐसा कैसे हो गया? इसके साथ कोई रिलेशन भी थे आपके क्या? रिलेशन भी बनाए हैं क्या आप?
कुछ भी नहीं बना है।
जी नहीं, शादी दो साल हो गए लगे।
कब शादी लगी थी आपकी? और शादी करने से आप इनकार कर रहे हैं?
शादी हमारे हम हम तो खुद इनकार कर रहे हैं। वो चाहता है कि हम करेंगे तो करेंगे, हम बोले कि नहीं करेंगे, हम कैसे भी शादी नहीं करेंगे।
अच्छा।
तो भैया बहनी आज के बुलेटिन में इतने। बघेली में खबर देखे के लाने देखत रही हमार विंध्य के बघेली समाचार। साथ है चैनल का लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करी। नमस्कार।